हाँ तो दोस्तों, Utkarsh Small Finance Bank के IPO के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि इस IPO के अंदर आपको कितना लिस्टिंग गेन मिल सकता है और आपको इस IPO के अंदर अप्लाई करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम यहाँ पे ये पूरा डिटेल में यहाँ पे कंपनी के बारे में हम यहाँ पे बात नहीं करने वाले, IPO की कुछ जो डिटेल्स है उसके बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे और यहाँ पर आपको अप्लाई करना चाहिए या नहीं उसके बारे में हम यहाँ पे एंड में बात करने वाले हैं। तो देखिए, बारह जुलाई को ये IPO में ओपन होता हुआ नजर आएगा, यानी कि जो आने वाला वेडनेसडे है उस दिन ये IPO में ओपन होता हुआ नजर आएगा और फ्राइडे के दिन ये IPO में क्लोज होता हुआ नजर आएगा। यहाँ पे पाँच सौ करोड़ के लगभग का हमें यहाँ पे कंपनी का इश्यू साइज नजर आता है। इसमें से अगर हम रिटेल कोटा की अगर हम बात करेंगे तो दस परसेंटेज के लगभग का रिटेल कोटा में यहाँ पे कंपनी का नजर आता है, यानी कि पचास करोड़ के लगभग का रिटेल कोटा हमें यहाँ पे कंपनी का नजर आता है। यहाँ पे अगर हम कंपनी के प्राइस बैंड की अगर हम बात करेंगे तो 25 के कट ऑफ पे यहाँ पे कंपनी शेयर दे रही है और एक लॉट के अंदर यहाँ पे सिक्स हंड्रेड शेयर का हमें यहाँ पे लॉट नजर आता है, यानी कि एक लॉट को अप्लाई करने के लिए यहाँ पे एग्जैक्ट आपको पंद्रह हजार रुपये यहाँ पे लगने वाले हैं। अगर हम स्मॉल एच एन आई की अगर हम बात करेंगे तो वहाँ पे मिनिमम एप्लीकेशन जो आपकी लगेगी वो दो लाख दस हजार की लगेगी, यानी कि चौदह लॉट की एप्लीकेशन लगेगी। और बिग एच एन आई के अंदर यहाँ पे सिक्सटी सेवन लॉट की मिनिमम एप्लीकेशन आपकी यहाँ पे लगेगी और जिसके अंदर दस लाख पांच हजार रुपये यहाँ पर आपके लगने वाले हैं। तो ये तो हमने IPO के डिटेल के बारे में यहाँ पे जाना है, लेकिन एट the and यहाँ पे ये IPO के अंदर क्या आपको अप्लाई करना चाहिए या नहीं। तो देखिए, अगर मैं करंटली अगर मैं ग्रे मार्केट प्रीमियम की अगर मैं बात करूंगा तो लगभग पाँच रुपये पर शेयर का मैं यहाँ पे ग्रे मार्केट प्रीमियम में यहाँ पे नजर आता है, यानी कि लगभग ट्वेंटी परसेंटेज की लगभग का ग्रे मार्केट प्रीमियम में यहाँ पे ये कंपनी का नजर आता है। अब अगर मैं वैल्यूएशन के पैरामीटर्स पे भी अगर मैं बात करूंगा तो देखिए लगभग सत्ताईस सौ से अट्ठाईस सौ करोड़ के मार्केट कैप पे ये कंपनी का IPO आ रहा है और पिछले साल कंपनी ने लगभग अगर हम देखेंगे चार सौ करोड़ के लगभग का पैड ये कंपनी ने किया है। तो इसके हिसाब से अगर आप देखोगे छः से सात का पी रेशियो में यहाँ पे कंपनी का नजर आता है। लेकिन नॉर्मली अगर हम देखेंगे जो स्मॉल फाइनेंस बैंक का जो पी रेशियो होता है वो नॉर्मली कम रहता है। लेकिन देखिए अभी इकोनॉमी में अगर हम देखेंगे तो हमें सिचुएशन काफ़ी अच्छी नजर आती है और अभी धीरे धीरे आने वाले टाइम पे हमें रेट कट भी होता हुआ यहाँ पे चालू होता हुआ नजर आएगा। तो वहाँ पे कहीं ना कहीं देखा जाए तो ये जब रेट कट आरबीआई करना चालू करता है तो वहाँ पे जो नॉर्मली स्मॉल फाइनेंस बैंक्स होते हैं तो उनका जो पी रेशियो होता है वो हमें थोड़ा एक्सपांड होता हुआ वहाँ पे नजर आता है। लेकिन देखिए मेरे ख्याल से अगर आप एक नॉर्मल रिटेल इन्वेस्टर है, अगर आप रोज नॉर्मली अगर आप अपने स्टॉक के ट्रैकिंग नहीं कर सकते, यानी कि फंडामेंटल्स की ट्रैकिंग नहीं कर सकते, तो मेरे ख्याल से आपने सिर्फ यहाँ पे लिस्टिंग के लिए अप्लाई करना चाहिए। मुझे लग, मुझे लगता है कि लिस्टिंग के लिए यहाँ पर आपने डेफिनेटली अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि अगर आप देखोगे सेवेंटी फाइव परसेंटेज के लगभग का क्यूआईबी कोटा में यहाँ पे नजर आता है, फिर ट्वेंटी फाइव परसेंटेज के लगभग के हमें यहाँ पे एच एन ए और रिटेल का कोटा यहाँ पे नजर आता है। तो इसकी वजह से देखा जाए तो मुझे लगता है कि यहाँ पे ये कंपनी की लिस्टिंग हमें नीचे होती हुई नजर आएगी। मुझे लगता है कि यहाँ पे जो रिटेल और एच एन आई वाली जो कोटा है उन दोनों के अंदर हमें यहाँ पे आ, कम से कम ट्वेंटी ट्वेंटी टाइम्स यहाँ पे हर कैटेगरी के अंदर हमें यहाँ पे सब्सक्रिप्शन ये कंपनी का देखने को मिलेगा। क्योंकि अगर हम देखेंगे अभी बैंक यहाँ पे हमें हॉट टॉपिक हमें यहाँ पे नजर आता है। अभी हम हर बैंक की अगर हम बात करेंगे, हर बैंक अभी अच्छी अभी हमें अच्छा प्रॉफिट दिखाता हुआ नजर आ रहा है। और अभी हर बैंक की अगर हम बैलेंस शीट की अगर हम बात करेंगे तो सब बैंक की बैलेंस शीट अभी हमें यहाँ पे क्लीन नजर आती है। तो जब तक हमें यहाँ पे कोई रेड अलर्ट नजर नहीं आता तब तक मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे बैंकिंग स्टॉक के अंदर यहाँ पे कोई यहाँ पे मंदी देखने को मिलेगी। लेकिन देखिए लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप एक नॉर्मल रिटेल इन्वेस्टर है तो मेरे ख्याल से आपने इस शेयर को नहीं रखना चाहिए, क्योंकि देखिए अगर एक बैड क्वार्टर अगर ये कंपनी का आ जाता है, यानी कि अगर चार सौ करोड़ के पैट से अगर कंपनी सीधा अगर किसी क्वार्टर में लॉस दिखा देती है, अगर वहाँ पे प्रोविजनिंग के नंबर अगर बैंक के वहाँ पे ज़्यादा हो जाते हैं। तो वहाँ पे सीधा अगर आप देखोगे ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव परसेंटेज स्टॉक आपका कब गिर जाएगा, कब आपकी जब प्रॉफिटेबल अगर ट्रेड होगी वहाँ पे, उससे कब आपके ट्रेड आपकी सीधा लॉस में आ जाएगी, आपको पता भी नहीं चलेगा, आप मैनेज नहीं कर पाओगे। लेकिन अगर आप रोज कंपनी को ट्रैक कर सकते हैं तो आपने डेफिनेटली यहाँ पर इन्वेस्ट करना चाहिए। मेरे ख्याल से थोड़ा हाई रिस्क रिवॉर्ड वाला ये हमें स्टॉक नजर आता है। वैल्यूएशन वाइज अगर हम देखेंगे एक नॉर्मल वैल्यूएशन पे कंपनी का IPO आ रहा है, मेरे ख्याल से अप्लाई तो डेफिनेटली यहाँ पे करना है। लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप कंपनी का ट्रैक कर सकते हो तो मेरे ख्याल से लॉन्ग टर्म के लिए भी रख सकते हो। बाकी मेरे ख्याल से लिस्टिंग के दिन आपने यहाँ पे सेल कर देना चाहिए। तो दोस्तों मैं कहता हूँ कि Utkarsh Small Finance Bank के IPO के बारे में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.